बूर्णिंग चिल्डरन, I am your computer teacher, रंजीता मैम, from class 1, how are you, सभी अच्छे होगे, I hope, मैंने आपको chapter 4 तक करवा दिया है, ठीक है, chapter 4 तक आपका complete हो चुका है, जो बच्चे वीडियो नहीं देखे होंगे अभी तक, वो पीछे के date का वीडियो देख सकते हैं, ठीक है, पीछे का date डाल कर देख सकते हैं, ओके, कल मैंने homework दिया था, I hope, सभी ने कुछ, सभी ने किया होगा, यह मैंने revision दिया था, match the column, मैंने दिया था, ठीक है, personal computer, का क्या होगा, मैं answer आज बता रही हूँ, ठीक है, option, Pascal machine का मैंने बता रखा था, blaze, Pascal, personal computer, personal computer का होगा, IBM PC, okay, IBM PC को ही personal computer कहते है, abacus used in, abacus कभ यूज हुआ था, it is used in 3000 BC, यह विल्कुल सामने वाला ही answer हो जाएगा, ठीक है, okay, next, CPU, CPU, CPU क्या है, तो CPU, brain of the computer है, okay, Charles Beves engine, Charles Beves engine, जो है, वो, first computer है, okay, soroban, soroban को abacus को ही soroban कहते हैं, ठीक है, it is also called soroban, so, I hope everyone do, everyone done this, अगर नहीं बनाए हो, तो बना लोगे, next, मैंने दिया था, true and false, ठीक है, पस्ट में, Charles Beves invented the base for modern computer, it is true, Niper Bones was invented by Blaise Pascal, no, it is false, Mousley known as the father of computer, no, it is false, a package was made with thin wire ? yes it is right monitor looks like a television ? yes it is true keyboard has 200 buttons ? no it is false CPU is a brain of computer , yes it right central processing unit is full form of CPU ? it is true ठीक है आप सभी मैच कर लो कि आपने क्या क्या लिखा है ओके और यू आसो रिमेंबर ओल इस तिंग्स सभी को यह याद कर लेना है ठीक है इस तरह से एक्जाम में आपका आ सकता है यह आपका वर्क है आज का सो यू राइट एच डबलू के डेट डालोगे फिल रिवीजन ओफ चैप्टर थर्ड यह मैं रिवीजन करवा रही हूं आप लोगों को करना है फिल इन दा ब्लैंक मैंने कुछ बनाया है चैप्टर से चैप्टर थर्ड से ठीक है अल मसीन रन ओन दैस मेड बाई हूमन ओके तो सभी मसीन जो हैं वो किस पर चलते हैं जो मनुष्य द्वारा बनाएं गए मसीन हैं इसा क्या चीज है जो हमें हेल्प करता है लेटर लिखने में और सेंड करने में थर्ड रेफ्रिजरेटर कीप स्थिंग एंड वार्टर डैस रेफ्रिजरेटर चीजों को और पानी को कैसा रखता है फोर इट कैन वास यूर क्लोथ क्या है जो आपके कपड़ों को धोता है कुलर की यूर रूम डैस एंड फ्रेस कुलर आपके रूम को कैसा रखता है ठीक है यहां फ्रेस एक ओप्सन है और एक ओप्सन और हो गया 6. Electric iron is used to iron the dash एलेक्ट्रिक आइरन क्या iron करता है ठीक है डैस डिस्प्ले द मूवी कौन दिखलाता है ठीक है पिक्चर कौन दिखलाता है डैस कीप यूर फूड वांग आपके बोजन को खाने को कौन गर्म रखता है ठीक है बल्ब गीवस डैस बल्ब हमें क्या देता है कम्प्यूटर सेफ्स आवर डैस ओके आई होप एब्रीवन कैन सी क्लियरली सो यू राइट क्लियरली इन यूर कौपी and this is your option यहाँ पर option भी मैंने लिक रखा है बच्चों आप इसकी मदद से सारे fill in the blanks आप भरोगे ठीक है I hope everyone can understand सब समझ रहे हो मैंने इतना पढ़ा दिया अभी तब चैप्टर को अब रिवाइस करना है ओके चैप्टर फोर रिवाइस करूंगी फिर मैं in next video then we we go with chapter 5 पढ़ाऊंगी ठीक है so you do you should be do okay okay take care and goodbye